से बात करते हैं। काउंटर में क्या पड़ा हुआ है?
टू।
टू। दूसरा डिब्बा क्या है?
सम का जीरो है इसमें।
सम का जीरो। यहाँ पर चेकिंग हुई, ट्रू हो गया। उसने कहा हाँ जो टू है ना ये छोटा है हंड्रेड से, तुम चले जाओ अंदर। अंदर गए, उसने इफ को चेक किया। इफ ने क्या किया, टू का मॉडुलस लिया टू के साथ और आंसर आ गया किसके बराबर, जीरो के बराबर।
Zero.
अगर ऐसा ट्रू हो जाएगा तो क्या होगा, सम वाले डिब्बे के अंदर क्या डालना है, सम प्लस काउंटर। तो सम की वैल्यू क्या है, जीरो, और काउंटर में क्या है, टू। तो सम में क्या अपडेट हो जाएगा,
टू।
Two. Two.
टू हो गया। ठीक है, ये होगी फर्स्ट आइटरेशन खत्म। नहीं, अभी फर्स्ट आइटरेशन खत्म नहीं हुई, उसके बाद ये वाली लाइन एग्जीक्यूट होगी। इस लाइन ने क्या करना है,
इंक्रीमेंट करना काउंटर के अंदर टू को थ्री कर देगी।
हाँ, अब काउंटर की वाली वैल्यू जो है वो भी अपडेट हो गई, यहाँ पे आ गया थ्री। एक iteration complete.
Yes ma'am.
Yes ma'am.
अब वो यहाँ पर आया जब इस लाइन पर, तो उसने काउंटर की वैल्यू, जब काउंटर वेरिएबल मिला वो इसके बॉक्स में गया, कहता है क्या पड़ा हुआ है तुम्हारे पास, कहता है थ्री। अच्छा ठीक है मैं चेक करता हूँ, क्या थ्री छोटा है हंड्रेड से, हाँ ट्रू है, तो वो इसको नेक्स्ट लाइन पर ले जाएगा। उसमें इफ में गया, कहता है कि थ्री का मॉडुलस टू के साथ लेकर बताओ वैल्यू आती है टू के बराबर, कहता है नहीं, तो कहता है फिर मैंने ये वाला काम नहीं करना, मैंने इसको स्किप कर दिया। ऐसे ही है, लेकिन ये उसने करना ही करना है, काउंटर को अपडेट करना है।
Yes ma'am.
सम को अपडेट इस बार ही उसने नहीं किया, काउंटर की वैल्यू प्लस प्लस होकर क्या होगी,
Yes. Four.
Four.
और सम में अभी भी टू ही है, ऐसे ही है।
Yes ma'am.
अच्छा जी, फिर उसके बाद अब आया अगेन काउंटर कर लिया, बॉडी खत्म हुई, अगेन कंडीशन पर आया।
Yes ma'am.
कंडीशन पर आया, उसने काउंटर को देखा, काउंटर के अंदर क्या पड़ा हुआ है,
Four.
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 वो छोटा है हंड्रेड से, जी ऐसे ही है, अंदर चले जाओ। अंदर गए, उसने कहा कि ये मॉडुलस करके बताओ। इसने क्या किया, फोर को मॉडुलस लिया टू के साथ, आंसर क्या आया,
Two.
Two.
ट्रू हो गया। उसने कहा चलो कर लो सम के अंदर।
Zero.
हाँ, तो सम वाले ब्लॉक में क्या पड़ा हुआ है इस बारी,
Two.
Two पड़ा हुआ है वो six.
Two पड़ा हुआ है।
और काउंटर में क्या पड़ा हुआ है,
फोर।
फोर।
Four.
फोर। देखो ना, ये सी काउंटर ये वाला डिब्बा है, तो काउंटर में फोर है। अब सम में क्या आ गया,
सिक्स।
Six.
सिक्स है।
सिक्स। ठीक हो गया। फिर आ, सम अपडेट हो गया। अब इस वाली लाइन में काउंटर ने प्लस प्लस होना है, तो काउंटर की वैल्यू क्या हो गई,
Five.
फाइव।
Seven.
फाइव हो गई। फाइव होने के बाद अगेन हम इसकी कंडीशन को चेक करते हैं, तो कंडीशन फाइव छोटा है हंड्रेड से,
Yes.
तो ये भी ट्रू हो गया। अगेन वो अंदर गया, उसने यहाँ पर जाकर मॉडुलस ऑपरेटर से कहा कि आप मुझे चेक करके बताओ क्या ये टू के साथ डिवाइड करने से रिमाइंडर मेरे पास आता है जीरो, तो ये क्या होगा, ट्रू या फॉल्स?
False.
फॉल्स है ये।
फॉल्स। तो अब के बाद सम को नहीं अपडेट करना, अब के बाद हमने सिर्फ काउंटर को अपडेट करना है। काउंटर प्लस प्लस किया तो यहाँ पे क्या आ गया,
Six हो गया, इंक्रीमेंट हो गया।
सिक्स ने अगेन यहाँ पे कंपेयर किया, सिक्स ने कंपेयर करके कहा ट्रू है, अंदर चले जाओ, ऐसे ही है।
Yes ma'am.
अंदर चला गया तो उसने अगेन कंडीशन चेक की, सिक्स का मॉडुलस लो टू के साथ, तो आंसर क्या आया,
three
है? मॉडुलस मॉडुलस तो रिमाइंडर देता है ना तो सिक्स टू के साथ डिवाइड हुआ तो रिमेनिंग कुछ बचा ही नहीं तो आंसर ज़ीरो आ गया।
यस
तो ज़ीरो आ गया तो हाँ ठीक है, इस तरफ़ भी ज़ीरो है, इस तरफ़ भी ज़ीरो है तो ये इक्वल हो गया तो केस ट्रू हो गया।
यस मैम
ट्रू हो गया तो इफ़ का ये वाला जो वर्किंग है ये परफॉर्म होगी, अब सम अपडेट होगा, है ना? तो अब सम वाले ब्लॉक में क्या पड़ा हुआ है?
yes ma'am six
six
six और काउंटर में?
सिक्स
six
काउंटर में भी सिक्स है और इन दोनों ने जमा होकर ट्वेल्व बनना है और डालना किसमें हमने?
सम में।
सम वाले ब्लॉक में। तो पुराने वाले सिक्स को इरेज करके यहाँ पे क्या डाल दिया हमने? ट्वेल्व। समझ आ रही है बातों की?
यस मैम
चलो एक और आइट्रेशन कर लें कि समझ में आ गई है सारी स्टोरी।
मैम एक और अल्ट्रेशन कर लें। वो समझ तो आ गया लेकिन ये फिर हमारा एट स्किप कर देगा।
क्या स्किप हुआ है?
एट
अच्छा अभी हम सिक्स पे पहुँचे हुए हैं ना, काउंटर में सिक्स है, तो आप कह रहे हो कि एट वाला स्किप होगा।
यस
चलो करते हैं इसको। अच्छा अब हमने सम को तो अपडेट कर लिया, सम को अपडेट करने के बाद हमने काउंटर को अपडेट करना है। इसी लाइन पे है ना अब कंट्रोल।
यस मैम यहाँ पे सेवन ही देगा।
इसने क्या करना है, काउंटर की पुरानी वैल्यू को इरेज करके वहां पे सेवन लिख देना है। हमने सेवन लिख लिया। सेवन ने चेकिंग की, कहते हैं हाँ ट्रू है, लूप के अंदर तो तुम चले जाओ, आगे जाके देखते हैं क्या होता है। ये स्टेप मिला तो मैंने सेवन का मॉडुलस लेना है टू के साथ, तो मैंने सेवन का मॉडुलस लिया जब टू के साथ, तो रिजल्ट क्या आया, फॉल्स।
Yes
yes ma'am
इस बारी मैंने इसको कर दिया स्किप, तो अब मैंने सम को नहीं अपडेट करना, तो मैं इस लाइन पर आई तो काउंटर को प्लस प्लस किया तो काउंटर की वैल्यू प्रीवियसली सेवन थी, अब के बाद एट हो गई, है ना। अब एट जो है ये काउंटर में आया, काउंटर को चेक किया कि क्या आठ छोटा है सौ से, कहते हैं हाँ बिल्कुल छोटा है, चले जाओ अंदर।
yes ma'am
फिर उसने क्या किया, आठ का मॉडुलस लिया टू के साथ, आंसर क्या आया,
Zero.
O
दो
ट्रू हो गया ना।
Zero.
yes ma'am
जब ट्रू हुआ तो उसने सम के अंदर एट को प्लस कर दिया, तो जब ट्रू हुआ उसने ये वाला काम किया।
Yes ma'am.
इस काम में क्या, जब इस स्टेप पर आया उसने कहा कि सम वाले डिब्बे में क्या पड़ा है वो लेकर आओ, तो सम में क्या पड़ा हुआ है
twelve
Twelve.
ट्वेल्व, और काउंटर में क्या पड़ा हुआ है
eight
एट,
eight
Eight.
और अब ये दोनों सम होकर जाएंगे किसमें,
ये सम के अंदर ट्वेंटी हो जाएगा।
सम वाले वेरिएबल के अंदर, और यहाँ पर आ गया ट्वेंटी। तो ऐसे ही करते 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 जब उसके पास काउंटर की वैल्यू आ जाएगी वन जीरो वन, तो जब काउंटर की वैल्यू वन जीरो वन हो जाएगी तो फिर ये फॉल्स होगा और फिर इसके अंदर से निकलेगा। और करते करते यहाँ पे वाकई में सारे इवन नंबर सम होंगे। अभी हमने देखा ना कोई भी स्किप नहीं हुआ ना।
Yes ma'am.
हाँ तो इसी तरह से बाकी लूप आइटरेशन कंपाइलर खुद चला लेगा, आपको फाइनल रिजल्ट दे देगा। तो आइटरेशन को Dry Run करना आ गया और हमने इसको देख भी लिया, प्रूफ भी कर लिया Dry Run करके, और इसको मतलब वैल्यूज भी अपडेट करके देख ली। क्लियर?
Yes ma'am.
यहाँ तक कोई कंफ्यूजन?